अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube family. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारी आज की वीडियो में आप देख सकते हैं हमारे पास ये कमीज़ है। इस कमीज़ के साइड में हम ये लेस लगाएंगे। ये आप देख सकते हैं हमारे पास सवा इंच की चौड़ी लेस है। इस लेस को इसकी फ़िटिंग में लगाएंगे। इस तरह Side fitting में लगाएंगे, फ्रंट और बैक दोनों में। ये लगाना बहुत ही आसान है। इसके लिए आपने वीडियो को स्टेप बाय स्टेप पूरा देखना है, वीडियो कहीं से भी स्किप नहीं करनी। सबसे पहले हम Side fitting की दूसरी साइड के निशान को कॉपी कर लेंगे इस तरह। यहाँ पर Side fitting की सिलाई के लिए दोनों तरफ का निशान लग चुका है, आप देख सकते हैं। अभी हम यहाँ पर कमीज़ की फिटिंग को पहले चेक कर लेंगे। यहाँ पर 18 इंच इसका चेस्ट का नाप रखा है, आप देख सकते हैं। कमर भी इसकी हमने 18 इंच रखी है, ये आप देख सकते हैं। ऊपर से हमारी कमर तक कमीज़ सीधी आएगी और यहाँ हिप से हमने इसको थोड़ा लूज़ रखा है, ये 20 इंच रखे है, ये आप देख सकते हैं। अभी यहाँ पर ये जो साइड चौक का निशान आप देख सकते हैं, इस कट के ऊपर हम यहाँ पर सीधा कट लगा लेंगे निशान तक। इस तरह ये आप देख सकते हैं जितना हमारा गैप है फोल्डिंग के लिए उतना ही हमने कट लगा लिया है। अभी हम यहाँ पर इसको फिनिशिंग साइड पे इस तरह फोल्ड कर देंगे। ये कपड़ा आपने उतना फोल्ड करना है जितना आपने मार्जिन रखा हो चौक को फोल्ड करने का। इस तरह यहाँ पर एक साइड हमारी चौक की फोल्ड हो चुकी है फिनिशिंग साइड की तरफ। अभी हम यहाँ पर दूसरी तरफ की चौक को भी फोल्ड कर देंगे। एक बात आपने ध्यान रखनी है कि जब आप लेस लगाएं फिटिंग में तो आप फिटिंग पहले चेक कर लें, क्योंकि ये आपकी फ़िक्स फिटिंग है। लेस को लगाने के बाद आपकी फ़िटिंग या लूज़ या टाइट नहीं हो सकती। इस तरह यहाँ पर ये आप देख सकते हैं चौक हमारे फोल्ड हो चुके हैं। अभी हम यहाँ पर दोनों की साइड को इस तरह मिलाएंगे और यहाँ से सिलाई लगाएंगे साइड की। पहले एक साइड की यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। एक साइड की सिलाई लग चुकी है, आप देख सकते हैं इस तरह से। साइड की सिलाई लगाने के बाद ये जो इसका दबाव है इसको हम एक तरफ बिठा देंगे इस तरह। अभी यहाँ पर ये आप देख सकते हैं ये हमारी Side fitting की सिलाई है। अभी हम यहाँ पर लेस लगाएंगे। इस सिलाई के दोनों तरफ से हम लेस लगाएंगे और ये सिलाई हमारी मतलब के सेंटर में आ जाएगी। ये आप देख सकते हैं इस तरह ये लेस का सेंटर होगा। इस तरह यहाँ पर सिलाई के साथ साथ हम ये लेस लगाते जाएंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप हमारी ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। और अगर आपका सिलाई से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करके मैसेज करें। इस तरह Side fitting की सिलाई तक हमारी लेस लग चुकी है। अभी हम यहाँ पर चौक के ऊपर इस तरह लेस लगाते जाएंगे। जो हमने दबाव फोल्ड किया था चौक का, उसी के किनारे के ऊपर ये लेस लगाते जाएंगे। ये लेस लगाना बहुत ही आसान है, आप देख सकते हैं। चौक पर भी हमारी लेस लग चुकी है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर हम लेस को कट कर लेंगे और सिलाई को यहाँ पर टर्न कर लेंगे और लेस के दूसरे किनारे के ऊपर सिलाई लगाएंगे।
यहाँ पर हम सिलाई को निकाल लेंगे। एक तरफ की हमारी लेस लग चुकी है, आप देख सकते हैं। अभी हम यहाँ पर दूसरी तरफ की लेस को लगाएंगे। उसको लगाने के लिए यहाँ पर हम साइड चौक से स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर लेस को लेंगे, उसके ऊपर रखेंगे और किनारे के ऊपर यहाँ पर सिलाई लगाते जाएंगे। किनारे की सिलाई लगाते हुए हमारी चौक तक लेस लग चुकी है, आप देख सकते हैं। साइड चौक से ऊपर हम दूसरी लेस के साथ साथ इसको मिलाते जाएंगे और ये सिलाई लगाते जाएंगे। ये आप देख सकते हैं, इस तरह चौक के साथ हम इसको मिला देंगे। साइड की फिटिंग की जितनी भी शेप होगी उसमें ये लेस लगाना बहुत ही आसान है। हमारी इस कमीज़ की फिटिंग जो है बहुत ही कम थी, सीधी सीधी शेप थी। अगर आपकी कमीज़ की शेप ज़्यादा हो तो आप ऐसी लेस लें जो आसानी के साथ शेप के साथ घूमती जाए। अभी हम यहाँ पर लेस की दूसरी तरफ की सिलाई लगा लेंगे। अगर आप सिलाई से रिलेटेड और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल का विज़िट करें, जिसमें आपको अच्छी अच्छी वीडियोस देखने को मिलेंगी। उन वीडियोस को देख के आप अपनी सिलाई में इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं। यहाँ पर हमारी लेस लग चुकी है एक Side fitting की दोनों तरफ से, आप देख सकते हैं फ्रंट और बैक दोनों के चौकों में हमारी लेस लग चुकी है, ये आप देख सकते हैं बहुत ही फिनिशिंग के साथ। ये हमारी जो कमीज़ है इसकी इतनी फिटिंग नहीं थी, आप देख सकते हैं सीधी सीधी फिटिंग है, इसीलिए हमने लेस इसकी चौड़ी लगाई है। अगर कमीज़ की फिटिंग ज़्यादा हो, कमर कम हो और चेस्ट ज़्यादा हो, हिप ज़्यादा हो तो आप उसमें बारीक लेस का इस्तेमाल करें, वो ज़्यादा आसानी के साथ लग जाएगी। यहाँ पर हम दूसरी साइड की सिलाई लगा लेंगे उसी तरह, इन दोनों चौक को इस तरह मिलाते हुए यहाँ पर हम सिलाई को निकाल लेंगे। इस साइड के अंदर के कपड़े को भी हम सेम उसी तरह एक साइड पर बिठा देंगे। दूसरी तरफ की Side fitting की सिलाई की भी दोनों तरफ से हम लेस लगा लेते हैं। अभी इस हल्की शेप के साथ साथ हम लेस को घुमाते जाएंगे इस तरह। साइड तक यहाँ पर सिलाई लगाने के बाद अभी हम चौक के ऊपर भी इसी तरह लेस लगाते जाएंगे। हमने यहाँ पर साइड चौक में और Side fitting में ये लेस का इस्तेमाल किया है और बाजू में भी इसी लेस को लगाया है। दामन में हमने इसके डोरी पाइपिंग की है कंट्रास्ट कलर की। आप चाहें तो दामन में भी इसके लेस लगा सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगेगी दामन में भी। यहाँ पर हम लेस की सिलाई को ऊपर की तरफ लेके जाएंगे और दूसरी तरफ की सिलाई लगाते जाएंगे।
इसके साथ ही दूसरी साइड की एक लेस लग चुकी है, आप देख सकते हैं। दूसरी लेस को लगाने के लिए यहाँ पर हम चौक से लेस लगाना स्टार्ट करेंगे।
जब तक हम दूसरी साइड की लेस को लगा लेते हैं, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को बटन को प्रेस करें, ताकि इस तरह के मज़ीद अच्छे अच्छे वीडियोज़ हम जब भी अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और आप लोग वीडियो देखते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, चैनल को सब्सक्राइब किया करें, इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है। और अगर आप हमारी वीडियोस पर ऐसे प्यार दिखाते रहेंगे, वीडियोस को वॉच और लाइक करते रहेंगे तो हमें भी वीडियोस बनाने का मज़ा आएगा और हम आपके साथ अच्छी अच्छी वीडियोस शेयर करते रहेंगे। इसके साथ ही दोनों फिटिंग साइड पर हमारी लेस लग चुकी है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर हम सिलाई को निकाल लेंगे और ये आप देख सकते हैं बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारी लेस लग चुकी है। अभी हम इसको अच्छी तरह आयरन कर लेते हैं। पूरी कमीज़ को फाइनली बनाने के बाद आपके साथ शेयर करते हैं। जी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी कमीज़ बन चुकी है। बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारी ये कमीज़ बहुत ही प्यारी लग रही है। साइडों में इसकी लेस आप देख सकते हैं। सिंपल सी हमारी ये लेस है, आप देख सकते हैं, देखने में बहुत ही प्यारी लग रही है। कमीज़ के ऊपर भी सूट कर रही है। पहनने के बाद ये साइडों में लेस लगी हुई बहुत ही अच्छी लगेगी। आप भी इस तरह से ट्राई कर सकते हैं। हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। मिलेंगे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।